हेलो प्यारे फ्यूचर डॉक्टर्स, तो आज हमारे साथ हैं एक लेजेंडरी एजुकेटर जिन्होंने आपकी physics को काफ़ी आसान बनाया है और जो कल का डर है सर उसे आज हम रिड्यूस करने के लिए दोनों मिलकर कोशिश करेंगे।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो गौरव सर, कुछ मैसेज बच्चों को।
तो thank you so much Mahendra sir. तो Mahendra Sir खुद लेजेंडरी एजुकेटर हैं।
<laughs> Thank you so much sir.
<laughs> तो आज हम दोनों ने सोचा कि यार आज साथ में हैं तो चलें और बच्चों का जो एंजाइटी है उसको थोड़ा सा कम करें और थोड़ा सा आपको कॉन्फिडेंस दें, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा बहुत कुछ है बट लास्ट के डे में आके बस यही लगता है कि यार ये नहीं पढ़ा, वो नहीं पढ़ा, ये नहीं रिवाइज कर पाए, वो नहीं रिवाइज कर पाए। तो हम लोगों ने सोचा कि कुछ टॉपिक्स आपको बताएं कि ये टॉपिक्स आप पक्का रिवाइज करके जाइए, जिससे यार देखो, अब देखो लास्ट के मोमेंट में ऐसा तो नहीं कि वो टॉपिक्स आप पढ़ेंगे शुरू से, राइट?
बिल्कुल
आपको बस रिवाइज करना है कॉन्फिडेंस के लिए। तो कॉन्फिडेंस आ जाए और आप रिवाइज कर पाए, जिससे आपको बहुत बढ़िया कल फील हो एग्जाम में, फील गुड फैक्टर आ जाए।
राइट,
तो वो टॉपिक्स आज हम आपको थोड़ा बताने वाले हैं। तो महेंद्र सर शुरू करेंगे, आप बताइए सर।
बिल्कुल सर। तो डरना नहीं है सर, जो डर है इनका उसी को हथियार बनाना है आप लोगों को बच्चों।
हाँ
और कोशिश करिए हम दोनों ने मिलकर कि आपको कुछ ऐसे टॉपिक्स हम बता पाएं जिनको रिवाइज करके फॉर श्योर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो एक एक करके बताते हैं सर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
हमने क्लास ट्वेल्थ को पहले रखा है because उसका वेटेज ज़्यादा है कंपेयर टू क्लास इलेवेंथ। तो टॉपिक्स यहाँ पर हैं। अब देखो पूरी physics को कवर कर नहीं सकते ना तुम रिवाइज कर सकते हो, तो हमने बस मोस्ट एक्सपेक्टेड या हाईली रिपीटेड टॉपिक एक तरह से कह सकते हो जो हमने यहाँ पर किए हैं।
हाँ
तो सबसे पहला बेटा लॉजिक गेट है, मॉडर्न physics हमने शुरू किया है। Then आपका P N junction diode, radio activity, ये न्यूक्लियर physics हो गया आपका, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का कॉन्सेप्ट है। फिर एटम से आ जाएगा आपका बोहर्स मॉडल, ठीक है, वो कंप्लीट आपका हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, उसमें एब्जॉर्प्शन एमिशन दोनों कॉन्सेप्ट बेटा। Photo electric effect, de Broglie, Young's double slit experiment आपका वेव ऑप्टिक्स के साथ, डिफ्रैक्शन भी वेव ऑप्टिक्स में से हमने दो टॉपिक रखे, इन्हीं से क्वेश्चंस आजकल बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं।
हम्म बिल्कुल
then optics में से प्रिज्म एंड ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं।
हम्म।
ठीक,
तो इसमें मैं एक चीज एक चीज बस ऐड करना चाहूंगा, ये कैसे रिवाइज करना है। अब जैसे मान लो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आप पढ़ रहे हो तो इसमें इक्वेशंस बहुत कम है, है ना? काइनेटिक एनर्जी मैक्स का इक्वेशन है, स्टॉपिंग पोटेंशियल का इक्वेशन है। इसके अलावा जो दो ग्राफ है ना बेटा, वो ग्राफ भी आप साथ साथ में रिपीट कर लेना, रिवाइज कर लेना, तो उससे वो पूरा का पूरा टॉपिक आपका फटाफट से रिवाइज हो जाएगा।
हाँ
ये सब सरसरी निगाह से आपको फटाफट ऐसे करते हुए चले जाना है, तो आपको बढ़िया इससे कॉन्फिडेंस आ जाएगा, बहुत टाइम भी नहीं लगेगा और ये सारे टॉपिक्स आपके स्ट्रांग हो गए तो कल आपको एग्जाम के पहले एक अच्छी फील रहेगी कि यार मैं कुछ पढ़ के आया हूं आज, है ना।
बिल्कुल
तो नेक्स्ट सर आगे चलते हैं।
बिल्कुल सर, आप बताइए नेक्स्ट में।
तो नेक्स्ट में हम लोग देखो देखो N C E R T part two twelfth का फिनिश हो गया पिछले स्लाइड में। अब N C E R T part one में आएंगे तो आपके पास ई एम वेव्स है। अब ई एम वेव्स में ज्यादा टॉपिक्स है नहीं, डिस्प्लेसमेंट करंट है और वो जो सिंपल सा रिलेशन होता है ना, ई नॉट बराबर बी not into सी वाला, जिससे एक का आपको एम्पलीट्यूड गिवन है दूसरे का निकालना है, तो वो हाँ हाँ हाँ
राइट, उसमें एक चीज यहाँ पर आ, एक चीज यहाँ पर ये रखिएगा बेटा कि बी का क्रॉस जब हम ई के साथ कर देते तो डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन आ जाता है, बस इतना ही आपको याद रखना है, B cross E is equals to V।
हाँ
तो एक सवाल उसी पे कई बार पूछ लेते डायरेक्टली कि बताओ डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन क्या होगा अगर बी और ई ई इस तरह से है तो।
एक सवाल उसे पे आ जाता है। हम्म हम्म हम्म।
हाँ जी,
बाकी फिर बेटा ए सी में आ जाते हैं तो एल सी आर सर्किट, उसके अंदर रेजोनेंस आ जाएगा, इंडक्टेंस का कंसेप्ट ई एम आई से आ गया, मोशनल ई एम एफ आ गया, वी बी एल वाला डायरेक्ट फॉर्मूला है अगर सब तीनों परपेंडिकुलर हैं तो।
हाँ बिल्कुल,
Then you have moving charge, इसमें फोर्स ऑन moving charge सबसे इंपॉर्टेंट है। जो सर्कुलर मोशन वाला केस होता है ना, जिसमें आप रेडियस निकालते हो M V by Q B, और हाँ
M V by Q B, और उसमें फिर सारे format R is equals to M V by Q B है, तो फिर वो मोमेंटम के साथ क्या रिलेशन होता है, काइनेटिक एनर्जी के साथ, स्टॉपिंग पोटें एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल के साथ, तो प्रोपोर्शनलिटीज बहुत इंपॉर्टेंट है।
मोमेंटम के साथ, काइनेटिक एनर्जी के साथ, हाँ एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल के साथ, तो सारी चीजें। हाँ वो तो सिंपल है, P को आप under root two M kinetic energy लिख देंगे, काइनेटिक एनर्जी को Q into we लिख देंगे, तो ये सब आपको करना है।
राइट, बिल्कुल,
मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर का सीधा सा एक फॉर्मूला होता है, सी थीटा बराबर एन आई बी ए, वो आप देख लीजिए, सेंसिटिविटी एक बार देख लीजिए। मैग्नेटिक मटेरियल्स हो गया, अर्थ मैग्नेटिज्म के फॉर्मूले हो गए, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स, ये करंट इलेक्ट्रिसिटी का, इसमें अपना अमीटर आ जाएगा, डायरेक्ट फॉर्मूला, वोल्ट मीटर आ जाएगा, मीटर ब्रिज जो कि व्हीटस्टोन ब्रिज पे काम करता है, और लास्ट में आपका पोटेंशियोमीटर आ गया।
बिल्कुल,
तो सिंपल सिंपल से फॉर्मूले, ई बराबर V by L into X हो गया पोटेंशियोमीटर का, आपके क्वेश्चन वहां से निकल जाएंगे। Resistance and its dependence on temperature है ना, पावर का फॉर्मूला, सारे के सारे पावर, और फिर field and potential of spherical bodies, जो आपका स्फीयर होता है ना, इसकी खास बात यह है कि ये ग्रेविटेशन में भी इसका क्वेश्चन बनता है, और मैं आपको बताऊं सिमिलर क्वेश्चन मैग्नेटिज्म में भी बन जाता है, क्योंकि वहां पे अपन सॉलिड सिलेंडर और हॉलो सिलेंडर पढ़ते हैं, तो वहां पे भी हॉलो के अंदर का मैग्नेटिक फील्ड जीरो, यहाँ पे हॉलो के अंदर का इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, तो उस तरीके से रिलेट करके सारे टॉपिक्स एक साथ आप निपटा देना।
राइट, मैग्नेटिज्म में बिल्कुल, ग्रेविटेशन की शेल थ्योरी, वहाँ का मैग्नेटिज्म, यहाँ का आपका गॉस लॉ, ये सब कुछ बिल्कुल एक जैसे हैं।
हाँ हाँ गॉस लॉ एक जैसे हैं बिल्कुल।
हाँ जी
लास्ट है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से कूलॉम्ब्स लॉ, डाइपोल और गॉस लॉ, ठीक है, तो इनकी फटाफट आपको रिवीजन कर लेने हैं। अब सर आपको आगे बताएंगे।
बिल्कुल। यहाँ पे रेजिस्टेंस के बारे में मैं एक बात आपको बता दूं बेटा, हमने लिखा है रेजिस्टेंस एंड it dependence, इसका मतलब आपको रेजिस्टेंस में जो कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंसेस है वो भी कवर करना है, और साथ ही साथ अगर हम वायर को स्ट्रेच करेंगे तो रेजिस्टेंस क्या होगा। अब उसमें दोनों चीज़ें, मतलब कि अगर लेंथ गिवन है या फिर आपको एरिया गिवन है तो उसके अकॉर्डिंगली फॉर्मूलाज आप रिवाइज कर लेना, ठीक है। बाकी देखो यार, डर सबको लगता है एग्जाम के एक दिन पहले, ठीक है, हमने भी बहुत सारे एग्जाम्स दिए हैं, डर हमें भी लगता है, लेकिन डर हम रहे थे, घबराहट हमें नहीं थी, है ना।
एग्जैक्टली, हाँ
तो घबराहट आपको नहीं होनी चाहिए, और आपका जो डर है उसी को आप हथियार बना पाओगे। आप इन सभी टॉपिक्स पर एक बस क्विक आपने नोट्स बनाए होंगे, आपने रेगुलर क्लासेस ली हैं, तो बस उन्हीं नोट्स के ऊपर एक बार गो थ्रू कर लेना, ठीक है।
हम्म गो थ्रू कर लेना एक बार।
तो नेक्स्ट जो क्लास इलेवन थे बेटा, अब हम यहाँ आ जाते हैं, क्लास ट्वेल्थ हमारा कंप्लीट हो गया sir.
हम्म कंप्लीट हो गया।
Error, significant figures and ये दो इंस्ट्रूमेंट है बेटा जो vernier caliper and screw gauge है, ठीक है। तो यहां से एक सवाल आप पक्का मान के चले, इन तीनों में से किसी एक से आना ही आना है, फिर आपका डायमेंशन हो जाता है। Then उसके बाद average speed, average velocity, simple formulas हैं इसके में। अगर इक्वल टाइम में ट्रेवल कर रहा है तो क्या होगा, इक्वल डिस्टेंस में ट्रेवल कर रहा है तो क्या होगा, है ना, एरिथमेटिक मीन या फिर हार्मोनिक मीन, तो सब कुछ पढ़ रखा आपने, बस गो थ्रू करना है। इक्वेशन ऑफ मोशन, और इसी में मोशन अंडर ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट हमने रखा हुआ है। इसमें जो हमारा गैलीलियो टेक्निक होता है बेटा, गैलीलियो ट्रिक जो होता है कि अगर u is equal to zero से ड्रॉप किया तो इक्वल टाइम इंटरवल में कितनी one is to three is to five जो होता है।
हम्म one is to three is to five. Hmm hmm
फिर जैसा कि सर हमेशा कहते हैं कि थोड़े भी सिंसियर टीचर अगर पढ़ा रहे हैं तो उनके नोट्स में से क्वेश्चंस आएंगे, और एग्जैक्टली जे ई में हुआ।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
सर हम जो पढ़ाते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल का जो स्टॉपिंग डिस्टेंस का जो कॉन्सेप्ट होता है हमारा, कि u is equal to से अगर ट्रैवल कर रहा है और वो रुकेगा और वो रुक फ्रिक्शन की वजह से रहा है तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, तो you square divided by जो टू ए होता है और ए की जगह म्यू जी रखना है।
स्टॉपिंग डिस्टेंस, हाँ हाँ, टू ए बराबर, हाँ
तो ये हम क्लास में पढ़ाते हैं और जे ई में एग्जैक्ट सवाल था बेटा।
एग्जैक्ट सवाल था।
तो अब आप समझ रहे हैं कि नीट में भी मतलब हमारे नोट्स से आने वाला है सब कुछ, ठीक है।
हम्म आने वाला है।
तो आप बिल्कुल भी डरने और घबराने की बात है नहीं, बस रिवाइज करते जाना इनको अच्छे से। प्रोजेक्टाइल मोशन में तो हमने यहाँ पर कंप्लीट प्रोजेक्टाइल मोशन में तीन ही तो फॉर्मूला है, टाइम ऑफ फ्लाइट, रेंज हो गया और हमारा हाइट मैक्स हो गया, ठीक है।
हाइट मैक्स।
अब उसके बाद यहाँ पर इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी, इस पर थोड़ा सा स्ट्रेस कर लेना, मतलब फॉर्मूला आपको आता ही है तो ठीक रहेगा।
हम्म
बैंकिंग ऑफ रोड्स हमने सर्कुलर मोशन से लिया हुआ है बेटा, और इसमें वो मिनिमम वेलोसिटी जो कंप्लीट अगर करना आपको वर्टिकल लूप तो vertical circular motion हो जाता है, ठीक है।
हम्म हाँ, vertical circular motion, root five G R.
और हाँ, स्ट्रिंग के केस में रूट फाइव जी आर, फिर अगर वो रॉड से कनेक्टेड है रूट फोर जी एल हो जाता है। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए।
हम्म
वर्क एनर्जी पावर में से बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा, वर्क डन, पावर और एनर्जी कंजर्वेशन, ये तीन टॉपिक हमें लग रहा है कि इन्हीं में से कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर फिट बैठ जाना है, ठीक है।
जरूर आएगा।
फिर centre of mass and collision में से कोलिजन का फॉर्मूला सीधा सीधा एक ही फॉर्मूला है, वेटेड एवरेज लेना होता है तो वो आपको पता ही है, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
M one X one plus M two X two divided by M one plus M two, तो वो याद है, उसको कर लेना। Velocity of centre of mass कर लेना एंड कोलिजन बेटा, ठीक है। तो कोलिजन अच्छे से रिवाइज कर लेना, इलास्टिक, इनइलास्टिक और परफेक्टली इनइलास्टिक, ये तीन ही तरह के कोलिजन होते हैं।
हम्म
Then come to the rotation, तो सर यहाँ पर moment of inertia, torque and rolling, ये तीन टॉपिक हमने डिसाइड किए कि यार ये आपको एंड मोमेंट पर आपको रिवाइज करके जाना चाहिए, because हमें लग रहा है इन्हीं में से कोई ना कोई कॉन्सेप्ट जरूर पूछा जाएगा, ठीक है बेटा।
role,
तो नेक्स्ट चलते हैं सर, अब आप बताइए बच्चों को कि सेकंड जो हमारा पार्ट टू है physics का, वहां पे क्या क्या है।
हाँ, part two of N C E R T. तो हम लोग कोई पेपर लीक नहीं कर रहे हैं यहाँ पे <laughs> बट ऐसा होता है कि जो मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स है ना बेटा, वहीं से क्वेश्चंस बार बार आपको देखने को मिलते हैं।
<laughs> बिल्कुल
तो ग्रेविटेशन में सैटेलाइट थ्योरी, जो आपका एस्केप वेलोसिटी हो गया, ऑर्बिटल वेलोसिटी हो गया, फिर केपलर्स लॉ जो T square proportional to R cube है, वो अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। सॉलिड्स में आप आएंगे तो यही फॉर्मूला है जो सबसे ज्यादा टारगेट किया जाता है, है ना, कि एलोंगेशन बराबर force into length upon A into Young's modulus.
Yes,
बस ये इसको आपको याद रखना है और इससे आपका क्वेश्चन बनेगा वहां पे। आप जब आएंगे फ्लूइड्स में तो आपके लिए सरफेस टेंशन, वहां पे जो सरफेस टेंशन में एक्सेस प्रेशर हो गया, कैपिलरी राइज हो गया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
राइट, बिल्कुल
साथ ही साथ स्टोक्स लॉ और टर्मिनल वेलोसिटी, टर्मिनल वेलोसिटी को बहुत ज्यादा टारगेट किया जाता है। दो हज़ार इक्कीस में भी वहां से क्वेश्चन आ गया था, तो ये आप रिवाइज कर लीजिए बहुत अच्छे से, ये फॉर्मूला बेस्ड है सारे।
बिल्कुल सर। और फॉर्मूला साथ ही साथ इसका ग्राफ भी बेटा कि वीटी का जो ग्राफ है आर के साथ वो कैसा बनता है।
हाँ हाँ, ग्राफ कैसा बनता है एग्जैक्टली. फिर बॉयंसी हो गया, Archimedes principle. Then you have thermal physics. Thermal physics से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है।
हाँ बिल्कुल
और कैलोरीमेट्री आपको पता ही है, दो ही इसमें फॉर्मूले बनते हैं बस, एक एमसी डेल्टा टी वाला और एक एम इंटू एल वाला।
राइट,
बस उसको कैसे लगाना है एक बार वो रिवाइज करके आपको चले जाना है।
चले जाना
थर्मल एक्सपांशन, वही तीन फॉर्मूले हैं, एक एलोंगेशन के लिए लेंथ में, एक एरिया में और एक वॉल्यूम में, है ना।
वॉल्यूम में, बिल्कुल।
इसमें वाटर का जो एक्सपांशन होता है, जो बेटा एनामलस एक्सपांशन ऑफ वाटर, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अल्फा बीटा और गामा। हाँ
तो उसको भी, क्योंकि लिक्विड का एक्सपांशन ज़रूरी नहीं है कि लेवल ऑफ लिक्विड राइज ही करे, तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको वो देखना रहेगा।
हम्म हाँ
तो जब आप थर्मल एक्सपांशन पढ़ेंगे, एपेरेंट एक्सपांशन का कॉन्सेप्ट मैं बोल रहा हूँ बेटा, अगर अच्छा सवाल बनाना हुआ सेक्शन बी में तो फिर थर्मल एक्सपांशन के टॉपिक में से उसी को वो पिक आउट करेंगे, और अगर ईजी क्वेश्चन बनाना हुआ तो फिर तो वो ये तीनों फॉर्मूले है ही सही आपके पास, right Sir.
right right right, apparent expansion हम्म है ही आपके पास, right. Then you have बेटा काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, जहां पे मीन फ्री पाथ, इससे भी डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं डायरेक्ट फॉर्मूले से।
लैम्डा का जो formula, lambda is equal to one by root two pi pi d square into n वाला, ठीक है, जहाँ पर डी डायामीटर होता है, एन आपका number of molecules per unit volume हो जाता है।
हाँ, root two pi d square into n वाला, हाँ डायमीटर होता है, per unit volume होते हैं।
तो ये पता होना चाहिए, नंबर ऑफ मोल्स नहीं है ये बात पता होनी <laughs> क्योंकि एन केमिस्ट्री में, physics में सब जगह पढ़ पढ़ के एन नंबर of moles, तो वो number of molecules per unit volume है।
हम्म बिल्कुल, हाँ नंबर ऑफ मोल्स नहीं है ये, number of molecules per unit volume है। एन देखते ही लगता है नंबर ऑफ moles होगा, हाँ ये मिस्टेक मत करना, राइट। आर एम एस वेलोसिटी और average velocity, most probable velocity, और वहां पे ग्राफ भी बनता है मोस्ट प्रोबेबल वाला ऊपर जाके जो नीचे आएगा मैक्सवेल वाला, बिल्कुल।
most probable मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन, हाँ
हीट इंजन, यहाँ पे कार्नॉट के जो भी फॉर्मूले आपने पढ़े हैं वो रिवाइज करने हैं।
ठीक,
फर्स्ट लॉ से वो है ना, हीट ट्रांसफर इतना कर दिया, वर्क डन इतना हो गया, तो चेंज इन एनर्जी कितनी हो जाएगी, उस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं।
कितनी होगी, हाँ राइट,
और बाकी सारे प्रोसेसेस भी एक बार रिवाइज कर लेना, आइसोथर्मल में क्या होता है, है ना, एडियाबैटिक में क्या होता है, किसमें क्या जीरो है, किसमें फर्स्ट लॉ कैसे लग रहा है, किसमें वर्क डन कैसे निकालेंगे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ एडियाबैटिक में क्या होता है, बिल्कुल। हम्म यहाँ पर एडिंग वन पॉइंट सर कि जैसे वो कई बार ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ना कि यार किसका वर्क डन ज्यादा होगा, किसका वर्क डन कम होगा, आइसो का ज्यादा होगा, एडिया का कम होगा।
और हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो कंप्रेशन में उल्टा हो जाता है, तो ग्राफ बना के देखो हमेशा।
अब उसमें ना रट लेते हैं कि आइसो में हमेशा ज्यादा होगा, कंप्रेशन में उल्टा हो जाता है, तो ये ध्यान रखना, मतलब ग्राफ बना के,
लास्ट में आपका न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग, ये दो हज़ार इक्कीस में भी इससे क्वेश्चन आया था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
बिल्कुल
वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, लगभग हर साल आप देखेंगे क्वेश्चन इससे आता ही है, तो ये भी आपको याद रखना है।
हाँ
आ जाते हैं एस एच एम और वेव्स पे। तो एस एच एम में टाइम पीरियड आपका चाहे स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम हो, two pi under root K by M by K वाला, या फिर आपका पेंडुलम हो गया।
राइट,
पेंडुलम के केस में ये भी होता है कि सूडो फोर्स का कंसेप्ट साथ में लगा देते हैं कि पेंडुलम में रखी लिफ्ट जो है इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हैं, या फिर वो लिफ्ट ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, है ना।
हाँ इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हैं,
Then you have Beats and Doppler's effect, ये तो हमेशा का ऑल टाइम फेवरेट है ही, आपको पता है।
बिल्कुल
और उसके बाद आपका ऑर्गन पाइप्स, तो इसमें डिफरेंट मोड्स ऑफ वाइब्रेशन जो आपके होते हैं, डिफरेंट हार्मोनिक्स, डिफरेंट ओवरटोन्स, ये सारा आपको देखना है, क्लोज्ड के लिए ओपन के लिए दोनों।
हाँ। इसमें ये याद जरूर रखना क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में कि यार यहाँ पे ना जो केवल ऑड हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करते हैं, इवन हार्मोनिक्स नहीं होते बेटा, ठीक है।
हाँ हाँ
तो जब when someone says कि यार फर्स्ट ओवरटोन का मतलब होता है थर्ड हार्मोनिक, तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनको आपको ध्यान रखना है while revising about the open organ pipe and the close organ pipe.
हाँ
और एक और चीज़ है सर कि पाइप्स के साथ ना सेम बस ऑर्गन पाइप के ही बेसिस पर वो जो स्ट्रिंग्स वाला होता है हमारा कि fixed at fixed at the both the ends और open at one end and fixed at one end,
एक बार रिवाइज करना, हाँ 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 same formula है। हाँ, तो string fixed at both ends और tube open at both ends, same formula होता है।
same formula हो गया,
और स्ट्रिंग को आप एक साइड फ्री कर दो और एक क्लोज्ड ऑर्गन पाइप कर दो, सेम फॉर्मूले होते हैं।
हाँ बिल्कुल सेम फॉर्मूला हो जाएगा
तो वो आप एक बार में अच्छे से सारा रिवाइज कर लीजिएगा। तो टॉपिक्स तो बस इतना ही है।
सारे। हाँ अब आप हो सकता है ये सोच रहे हो कि सर इतने सारे टॉपिक्स, बहुत कम समय बचा है, ऑलमोस्ट मतलब सोलह तारीख की शाम का समय हो चुका है, क्या ये पॉसिबल है कि हम सारे के सारे टॉपिक्स को अभी इतने कम टाइम में रिवाइज कर पाएंगे?
<laughs> हाँ।
मेरे ख्याल से बहुत मुश्किल बेटा। अगर ये चालीस पैंतालीस टॉपिक हैं, आधा घंटा से लगाकर तो डेढ़ घंटे तक, डिपेंडिंग आप थोड़ा अच्छे से रिवाइज करेंगे चीज़ों को पढ़ते हुए तो डेढ़ घंटा मैक्सिमम मुझे लगता है सर।
हम्म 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 हम्म,
आप सेम मेरे ख्याल से सेम आप बिल्कुल है ना, तो एक से डेढ़ घंटे का समय लगेगा बेटा और ये सारे सारे टॉपिक्स आपके रिवाइज हो जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और ऐसा नहीं है कि देखो तुम्हें नहीं आता है, एग्जाम के एक दिन पहले पूरी दुनिया को ये लग रहा होता है कि यार मैं सब भूल चुका हूँ, मुझे कुछ नहीं आता।
हम्म।
बट ट्रस्ट मी गाइज, आपने बहुत मेहनत करी है, आपने बहुत अच्छे से तैयारियां करी हैं, आपके सारे एजुकेटर्स ने आपको ज़बरदस्त सपोर्ट किया टिल the end. और अभी भी देखो हम आपको आपकी इस डर को दूर करने के लिए, आपके इस फियर को भगाने के लिए कि यार क्या क्या अब आप इफेक्टिवली एक बार फिर से और रिवाइज कर सकते हो, तो एक नेक्स्ट रिवीजन आपके लिए और तैयार हो गया। तो बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। कुछ गौरव सर आप और पॉइंट्स यहाँ पर बच्चों को ऐड करना चाहेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल। आ, बस अब जैसा कि सर ने बोला कि मेहनत बहुत करी है, है ना। अब डर सबको लगता है, गला सबका सूखता है, लेकिन डर के आगे neet है।
राइट, डर के आगे neet,
तो आप डरिए मत, मतलब देखो यार, डरिए मत बोलना थोड़ा गलत हो जाता है। हमने भी जब अपने एग्जाम्स दिए थे ना, ये सच्चाई है, ये सच्चाई है, ये होता ही होता है, इसको आप डिनाई नहीं कर सकते।
डरे थे। <laughs> हाँ हम्म
लेकिन इस वजह से पेपर खराब नहीं करना है, एंजाइटी में नहीं आना है।
हम्म
कल जब आप पेपर देने जाएं तो आपके मन में बस ये ख्याल होना चाहिए कि हाँ मैंने पढ़ाई करी है, मेरे पास नॉलेज है, मैंने मेहनत करी है, अब बस उसको रेप्लिकेट करना है उस पेपर के अंदर, और फिर सिलेक्शन मेरा रखा हुआ है मेडिकल कॉलेज के अंदर। तो बस बेस्ट ऑफ लक, बहुत अच्छे से अपना पेपर दीजिए। और लास्ट में महेंद्र सर का एक लास्ट मैसेज लेते हैं।
बिल्कुल सर, तो मेरा वही मैसेज है यार, जाओ फोड़ो, है ना, तुमने बहुत मेहनत करी है तो नतीजा क्यों नहीं निकलेगा, अच्छा निकलना ही है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो इधर उधर के फालतू बातों पर ध्यान ही मत दो, काम बहुत है करने को अपने पास, ठीक है। तो नेगेटिव विचार्स कैसे अपने दिमाग में आकर हमारे ऊपर कंट्रोल करना चाहेंगे, हो ही नहीं सकता ना भाई। मेरे को तो अभी इतना सारा रिवाइज़ करना है, इतनी सारी चीज़ें करने को बची हैं। और जहाँ कहीं तुम्हें डिमोटिवेशन फील होना बेटा, जहाँ कहीं तुम्हें लगे कि यार नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, बढ़िया है कोई गाना लगाओ जो तुम्हें पसंद हो और हेडफोन डालो कान में और हो जाओ शुरू।
हम्म।
बहुत लंबी पारी खेलनी है, अभी तो शुरुआत है, है ना। तो चलो, wish you all the very best. कल आपसे मुलाकात होगी बेटा पेपर डिस्कशन में, और आपका पेपर बहुत अच्छा रहेगा गाइज। मतलब we have this gut feeling inside कि यार हमने जितनी मेहनत करी गौरव सर, बिल्कुल आप पर भी भरोसा है और हमें हमारी मेहनत पर भी भरोसा है, तो आप निश्चिंत रहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, हमें आप पे पूरा भरोसा है। हाँ, हमारे पे भरोसा है, बिल्कुल।
बस इन टॉपिक्स को एक बार नज़रों के सामने से निकाल लेना फटाफट से, और बस जाओ फोड़ो मचाओ, ठीक है।
हम्म। चलो, बाय बाय, टेक केयर।